अंडे से मुर्गी है या मुर्गी से अंडा, ये कहावत तो आपने सुनी होगी। इस समय जो उत्तर प्रदेश में हो रहा है, क्या वैसा ही हो रहा है? क्या उत्तर प्रदेश में यही चल रहा है? संगठन की वजह से सरकार है या सरकार की वजह से संगठन, यह तय किया जाना बाकी है। क्या यूपी में BJP सरकार और BJP संगठन के बीच ठन चुकी है? क्या योगी सरकार खुद को BJP से बड़ा समझने लगी है? क्या BJP संगठन अपने सीएम को चैलेंज कर रहा है? क्या यूपी में सीएम योगी और डिप्टी सीएम केशव मौर्य के बीच तलवारें खिंच चुकी हैं? नमस्कार, The Public Express के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र यादव। लोकसभा चुनाव में झटके के बाद लखनऊ में यूपी BJP कार्य समिति की पहली बैठक हुई। बैठक में पार्टी अध्यक्ष jp nadda मौजूद थे, लेकिन चर्चा Cm Yogi adityanath और डिप्टी सीएम केशव मौर्य के बीच भाषणों को लेकर है। दावे यह भी हैं कि रविवार को मंच पर दोनों आमने सामने आ गए। लोग तो यह भी कह रहे हैं कि केशव मौर्य सीएम योगी को आंख दिखा रहे हैं और अब योगी की कुर्सी सुरक्षित पहले जैसी नहीं है। देखिए, योगी वर्सेस मौर्य, सरकार वर्सेस संगठन का ये दंगल का एंगल कहां से आया। BJP के इंटर मैटर पर यह ज्ञान Samajwadi Party ने दिया। एक पोस्ट कर के सपा ने लिखा, केशव मौर्य को दिल्ली दरबार से कोई संजीवनी मिल गई है। योगी के खिलाफ केशव के तेवर गर्म हैं। केशव मौर्य योगी की कुर्सी के पाए हिलाने के लिए सीएम योगी को कुर्सी से हटाने के लिए प्रयासरत हैं। Samajwadi Party ने एक और पोस्ट किया जिसमें लिखा कि केशव मौर्य हर कीमत पर सीएम योगी को कुर्सी से हटाना चाहते हैं। योगी मूलतः BJP के हैं ही नहीं, वह तो उत्तराखंड से आयातित सीएम योगी तो हिंदू वाहिनी के हैं। Samajwadi Party ने सीएम की रेस में BJP के पांच और नेताओं के नाम भी लिख दिए। BJP पर ऐसा ही हमला Samajwadi Party की गठबंधन सहयोगी कांग्रेस ने भी किया। रविवार को उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश कार्यकारिणी की एक बैठक हुई। इस बैठक में पार्टी के अध्यक्ष jp nadda, प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी और सूबे के मुखिया yogi adityanath के अलावा डिप्टी सीएम, मंत्री, विधायक व हजारों की संख्या में कार्यकर्ता शामिल हुए। यहाँ Keshav Prasad Maurya ने अपने बयान में एक ऐसी बात कही जिसके कई मायने निकाले जा रहे हैं। राजधानी के लोहिया सभागार में हुई BJP की प्रदेश कार्य समिति की बैठक में कार्यकर्ताओं को लोकसभा चुनाव में हुई चूक से अवगत कराया गया।
विधानसभा उपचुनाव और 27 के लिए मंत्र भी दिया गया। शीर्ष नेताओं ने भाषण में ज्यादा से ज्यादा फोकस लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश में पार्टी के प्रदर्शन पर किया। वहीं विपक्षी पार्टियों की आलोचना भी की। लेकिन इस दौरान डिप्टी सीएम और भाजपा नेता Keshav Prasad Maurya ने कुछ ऐसा कहा जिससे राजनीतिक चर्चाओं का माहौल गर्मा गया। कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए Keshav Prasad Maurya ने कहा कि जो दर्द आपका है वही दर्द मेरा भी है। उनके इस बयान के बाद इसके दो मायने निकाले जा रहे हैं। सियासी बैठकों में एक तरफ चर्चा है कि केशव मौर्य ने अपने बयान के जरिए अपना दर्द शीर्ष नेतृत्व के सामने रख दिया है। इतना ही नहीं, वह सीएम योगी के नेतृत्व वाली कार्यशैली को हार की वजह के तौर पर मानते हैं। वहीं दूसरा पक्ष यह है कि केशव मौर्य ने पार्टी के प्रदर्शन से नाराज होकर यह बयान दिया है। आपको बता दें कि 2017 के विधानसभा चुनाव के बाद चर्चा चली थी कि केशव मौर्य सूबे के सीएम होंगे, लेकिन yogi adityanath को BJP ने सीएम पद की जिम्मेदारी दी। इसके बाद 2022 चुनाव से 6-7 महीने पहले भी यूपी में माहौल बना कि BJP अन्य राज्यों की तर्ज पर सीएम योगी को हटाकर केशव मौर्य को सीएम बना सकती है। इस बीच केशव मौर्य को दो बार दिल्ली भी पहुंचे, लेकिन बात नहीं बनी। फिर चुनाव हुए और केशव मौर्य सिराथू सीट से हार गए। हालांकि उसके बाद भी उन्हें डिप्टी सीएम बनाया गया, लेकिन लोगों का मानना है कि केशव ने यही दर्द बयां किया है। दूसरा धड़ा यह कह रहा है कि केशव मौर्य ने लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश की हार से आहत होकर ऐसा बयान दिया है, क्योंकि केशव मौर्य ने अपने बयान के आगे कहा था कि भारतीय जनता पार्टी में सरकार से ऊपर संगठन है और यह था और रहेगा। वहीं उन्होंने कार्यकर्ताओं से यह भी कहा कि उनका आवास सात कालिदास मार्ग कार्यकर्ताओं के लिए हमेशा खुला है। इसके क्या मायने हैं? हालांकि केशव के मन की बात तो केशव ही जान सकते हैं। इस रिपोर्ट में इतना ही। वैसे इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है कमेंट में जरूर लिखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। Thanks और ज्वाइन ऑप्शन के जरिए आप चाहें तो चैनल का आर्थिक सहयोग भी कर सकते हैं। धन्यवाद।